Hello everyone, welcome back to all to another blog. आप सबका मेरे यूट्यूब फैमिली में हार्दिक स्वागत है। कैसे हो आप लोग सब? तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि अगर आप लोगों को अमेरिका आना है तो इसके लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए रहता है। उससे पहले जी मैं आप लोगों को एक नए मेहमान से मिलाती हूँ। यस, ये देखिए, ये है मेरा किचन का नया मेहमान क्रॉक पॉट, जो कि मुझे ना बहुत दिनों से ख़रीदने का मन था लेकिन हो नहीं पा रहा था। तो कल था ना सैटरडे, तो इसीलिए कल जाकर टारगेट से ये लेकर आए हैं हम लोग। इसका कॉस्ट था around seventy dollar, like five thousand six hundred rupees. Actually ना आज मेरा ना बिरयानी बनाने का प्लान है और मैंने सोचा है बिरयानी को आज दम में मैं इसी कुकर में बिठाऊंगी। Yes, it is a slow cooker. अगर ना किसी को अमेरिका आना है तो पहले उसके पास वीज़ा होना चाहिए। तो either it's a immigrant visa और a non immigrant visa for a temporary stay. ये देखो मेरा जो ये कुकर है ना, ये नॉन स्टिक वाला है। इसमें ना मैं नौ जन तक का खाना बना सकती हूँ। तो इसीलिए मैंने लिया है कि कभी-कभार घर पे भी लोग आ जाते हैं ना, तो इसको ना मैं अभी थोड़ा क्लीन करके इसको गर्म होने के लिए बिठा देती हूँ, क्योंकि ये स्लो कुकर टाइप का है तो गर्म होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो नॉन इमिग्रेंट वीज़ा जो है ना, उसको आप बोल सकते हो विजिटर वीज़ा भी, क्योंकि आ, मतलब आप आ रहे हो यूएस में जस्ट फॉर घूमने के लिए और फॉर योर टेम्पररी पर्पस और योर बिजनेस पर्पस। और जो इमिग्रेंट वीज़ा है वो मतलब है कि आप परमानेंटली आप रहने आ रहे हो यूएस में, वो है इमिग्रेंट वीज़ा। और उधर ना मैंने देखो कढ़ाई पे थोड़ा पानी गर्म बिठाया है बिरयानी के चावल के लिए, और उसमें ना मैं अभी डाल रही हूँ सारे खड़े मसाले। US Visa के ना बहुत सारे कैटेगरीज रहता है, लेकिन अगर आप टेम्पररी पर्पस के लिए आ रहे हो तो उसके लिए B one and B two is needed. B one means आपको अगर कंपनी से भेजे तो it B one is needed for that, and अगर आप टूरिस्ट पर्पस में आ रहे हो या घूमने आ रहे हो तो उसके लिए B two visa is needed. तो कढ़ाई में ना मैंने अभी देखो थोड़ा नटमेग को भी घिस कर दिया है। नटमेग से ना बहुत अच्छा स्मेल आता है। और चावल को ना मैंने पहले ही धो कर रखा था, तो अभी मैंने चावल भी दे दिया है। और चावल को ना मैं सेवेंटी परसेंट तक कुक करूँगी, उससे ज़्यादा नहीं। मैं ना नीचे लिंक पे एक वेबसाइट दे दूंगी यूएस गवर्नमेंट का, जिससे आप लोगों को वीज़ा के बारे में पूरा डिटेल्स मिल जाएगा। तो देखो मैंने ना ये क्रॉकपॉट को अभी थर्टी मिनट के लिए गर्म होने के लिए बिठा दिया है और चावल मेरा ऑलमोस्ट कुक हो गया। ये देखो, हाँ सेवेंटी परसेंट हो गया। अभी इसका मैं सारा पानी निकाल देती हूँ। वीज़ा अप्लाई करने के लिए ना सेवरल स्टेप्स है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ऑनलाइन वीज़ा एप्लीकेशन सबमिट करना पड़ेगा। तो ये देखो मैंने ना थोड़ा बॉयल अंडा उसको हल्दी नमक के साथ मैं ऐसे फ्राई कर रही हूँ, क्योंकि मैं बिरयानी में बॉयल अंडा यूज़ करने वाली हूँ। और आपको ना मैं नीचे एक वेबसाइट दे दूँगी, उसमें से आप फॉर्म लेकर डाउनलोड कर सकते हो, खुद से कर सकते हो। एक रिक्वेस्ट है, किसी भी एजेंट के थ्रू कभी मत जाना। एजेंट ना जो आपको करके देगा वो आप खुद से ही कर सकते हो। आपको डी एस वन सिक्सटी का फॉर्म डाउनलोड करना है, इसके बाद उसमें आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है। तो ये देखो मैंने ना अभी इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट दिया है, थोड़ा हल्दी नमक दिया है और अभी मसाले को मैं थोड़ा भून रही हूँ। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए फ़ोटो का भी उन लोगों का स्पेसिफिकेशन रहता है, वो आप लोग थोड़ा चेक कर लेना। इसके बाद बेस्ड ऑन दैट आप फ़ोटो उठाकर फ़ोटो अपलोड करना। अभी चिकन में ना मैं थोड़ा जीरा पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर और थोड़ा सा मिर्ची पाउडर ऐड कर रही हूँ। फॉर्म रेडी हो जाने के बाद ना आपको फॉर्म सबमिट करना है ऑनलाइन। इसके बाद आपको इंटरव्यू का डेट मिलेगा, लेकिन इंटरव्यू डेट भी डिपेंड करता है कि आप कौन से वीज़े के लिए अप्लाई किए हो और कौन से लोकेलिटी से आप बिलोंग करते हो। अभी ना मैं इसमें ये बिरयानी मसाला ऐड कर रही हूँ, क्योंकि जितना ज़्यादा ट्रैफिक होगा ना, मतलब रश रहेगा, आपका वेटिंग टाइम उतना ज़्यादा रहेगा। तेरह साल के नीचे एंड अस्सी साल के ऊपर के लोगों के लिए कोई इंटरव्यू नहीं रहता है, लेकिन फोर्टीन टू सेवेंटी नाइन के अंदर के बीचों बीच के जो लोग हैं सबका इंटरव्यू होगा। जब आप अप्लाई करोगे ना वीज़ा के लिए, तभी आपको डॉलर वन एट्टी फाइव मतलब फोर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ आपको देना है। दैट इज़ नॉन रिफंडेबल है। इसके बाद ही आपका इंटरव्यू शेड्यूल होगा वीज़ा के लिए। एक चीज़ देखो, हमारे इंडिया में जैसे झाड़ू मिलता है ना, ऐसे इधर भी मिलता है। तो मैं ये सब खरीदती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है झाड़ू से अच्छे क्लीन करना। तो कल इंडियन स्टोर से जाकर लेकर आई थी, इसका ना मैंने अभी तक साफ़ नहीं किया है। तो बाहर देखो बारिश हो ही जा रहा है, नहीं तो बाहर जाकर थोड़ा क्लीन कर लेती। बाहर ऐसे भी देखने में अच्छा लग रहा है, अभी देखो बर्फ़ सारा मेल्ट हो गया है। बड़े बड़े शहर में ना यूएस एम्बेसी रहता है, लाइक इंडिया में चेन्नई है, कोलकाता है, हैदराबाद है, तो आपका नियर बाई जो बड़ा शहर है उसमें आप अपना इंटरव्यू शेड्यूल कर सकते हो।
मैं बहुत अच्छी हूँ झाड़ू क्लीन करने के लिए। ये वाला कल इंडियन स्टोर से लेकर आए थे, लेकिन क्लीन नहीं किया है और मेरे घर का जो झाड़ू है अभी ख़राब हो गया है, तो इसको थोड़ा क्लीन कर रही हूँ। बाहर करती तो आज ही पूरा सब कुछ कारपेट वारपेट ये सब कुछ स्टेप्स स्टेयरकेस पूरा क्लीन किया है, लेकिन बाहर बारिश हो रहा है, क्लीन नहीं कर सकती हूँ, पूरा गीला है तो इसीलिए अंदर ही करती हूँ। जितना भी वैक्यूम कर लो, जो भी मर्जी कर लो, लेकिन मुझे लगता है झाड़ू इज द बेस्ट वन. झाड़ू देने से जो शांति मिलता है ना, वो और किसी चीज में नहीं होता है। चलो हो गया झाड़ू क्लीन।
तो ये देखो कढ़ाई में पूरा साइड से पूरा तेल निकलना शुरू हो गया है, मतलब मेरा ग्रेवी ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अभी ना मैं थोड़ा कप में थोड़ा दूध ले रही हूँ और ये वाला जो सेफ्रॉन है ना, कल हम लोगों ने कॉस्को से लेकर आए थे ये वाला, ये मेड इन स्पेन है, सेवन डॉलर का था, फाइव सिक्सटी रुपीज़। दो पेटल्स देकर इसको रखती हूँ, अच्छा स्मेल है इसका।
तो आपका जब इंटरव्यू शेड्यूल होगा ना, तो इंटरव्यू में आप लोगों को वो पूछेंगे कि what was the purpose of your trip, आप कहाँ जा रहे हो। विजिटर वीज़ा में दे विल चेक योर आने जाने का टिकट्स, आप कहाँ पर रुकोगे, आपका होटल का booking and all this things, and yes they will check your bank statement also, last six month का बैंक स्टेटमेंट, बिकॉज अगर आपका मतलब आपके पास इतना पैसा है या नहीं कि आप जाने के बाद अपना खुद का खर्च चला सकते हो या नहीं, this things they will check in your immigrationprocess. तो अगर आपको US Visa के लिए अप्लाई करना है एज ए विजिटर, तो आपका पासपोर्ट चाहिए, non immigrant visa application form चाहिए, फ़ी पेमेंट रिसिप्ट चाहिए, form number D S one sixty confirmation page चाहिए एंड येस योर फोटो भी चाहिए। तो ये देखो मैंने जो क्रॉकपॉट गर्म करने के लिए दिया था ना, ये गर्म हो गया है। तो अभी इसमें मैं दे रही हूँ दो चम्मच घी और ना दिया है मैंने थोड़ा सा हल्दी और नमक। और ना मैं अभी इसमें वो चिकन का जो मेरा ग्रेवी रेडी हो गया है उसको लेयरिंग कर रही हूँ। तो दीज आर द डॉक्यूमेंट्स जो मैंने आप लोगों को बोला है वो आप अपना रेडी कर लो, और जो वेबसाइट है वेबसाइट से आप अपना फॉर्म डाउनलोड कर लो। लेकिन प्लीज़ फिर से मैं बोल रही हूँ किसी एजेंट को मत पकड़ना। तो देखो अभी ना मैंने राइस के ऊपर थोड़ा बिरयानी मसाला फिर से स्प्रिंकल किया है और अभी दे रही हूँ मैं थोड़ा केवड़ा वाटर, उससे ना बहुत अच्छा एक स्मेल आता है। अभी एक और लेयरिंग कर रही हूँ ऐसे चिकन और अंडे का, उसके ऊपर फिर से मैं राइस दे रही हूँ। तो ऐसा करके ना मैं दो तीन लेयरिंग मैंने किया है बिरयानी के लिए। और ऊपर से अभी थोड़ा फिर से बिरयानी मसाला और धनिया पत्ता दे दिया है और सैफरन का वाटर। और ये जो नोज़ल है ना उसको भी मैंने देखो एक टिश्यू से बंद कर दिया है। और अभी इसको मैंने दम में बिठा दिया है, बिठाकर मैंने टाइम सेट कर दिया है थर्टी मिनट के लिए। थर्टी मिनट के बाद ये ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। तो भाई मेरा बिरयानी ऑलमोस्ट रेडी। और अभी ना मैं छोटे वाले के लिए थोड़ा खिचड़ी बना रही हूँ। इस देश के लोग ना मेनली वन पॉट मील खाते हैं। वन पॉट मील मतलब ये जो क्रॉकपॉट देखा ना, ये स्लो कुकर, उसमें ये लोग सारा मतलब सब्जी वब्जी राइस वाइस बीन सब मिलाकर एक ही साथ रात को बिठा देते हैं। ये देखो खिचड़ी के लिए ना मैंने मसूर दाल, मूंग दाल और चावल लिया है। तो वन पॉट मील में ये लोग क्या करते हैं ना, रात को ही सब कुछ देकर बिठा देते हैं और पूरी रात वो स्टीम में धीरे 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 कुक होता है। तो सुबह होते होते इन लोगों का खाना रेडी हो जाता है। देखो आप लोगों के साथ बातें करते करते मेरा सारा खाना भी बन गया है, थोड़ा सलाद भी मैंने साइड बाय साइड कट कर दिया है।
तो किचन का ऑलमोस्ट डन। अभी जाकर देखती हूँ ये लोग क्या कर रहे हैं। ये दरवाजे में देखो ठप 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 ऐसे किया जा रहा है। देखो what are you doing? Hmm hmm laundry किया है, अभी तक लॉन्ड्री का कपड़ा फोल्ड नहीं किया है मेरा, बाकी है सब करना।
ये तीनों एक रूम में बंद थे, इसको मैं सुलाकर गई थी किचन में, क्योंकि आज संडे है ना, तो संडे की वजह से सोचा कि थोड़ा लेट होने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ब्रेकफास्ट कुछ होने के बाद तो जाकर मैं किचन में गई थी। हाँ,
तो थर्टी मिनट हो गया है। देखो इसका ना टाइमर मैंने सेट किया था, वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो गया। इसका प्लग निकाल देती हूँ पहले, तो देखती हूँ खोल कर कैसा बना है। हाँ, बहुत अच्छा स्मेल आ रहा है, होपफुली अच्छा ही बना होगा। हालांकि मैंने इतना स्पाइसेस कुछ भी नहीं दिया है, एकदम सादा माटा ही बनाया है। और ये देखो छोटे वाले के लिए ना मैंने खिचड़ी भी बना दिया है। तो आज का ब्लॉग ना मैं यहीं पर ही ख़त्म करती हूँ। इन लोगों को भी थोड़ा खाना खाने दे देती हूँ। अगर आप लोग को इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। जल्दी मिलते हैं दूसरे ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।